Export Preparedness Index 2021 नीती आयोग ने कोलाबरेट किया Institute of Competitiveness के साथ और रिलीस किया दूसरा एडीशन Export Preparedness Index 2021 का पहला इंडेक्स अगस 2020 में लाए गया था इस इंडेक्स की बात करें Export Preparedness Index की तो ये एक comprehensive analysis थी इंडिया के export achievement की एम ये था identify करना कुछ ऐसे areas को जहाँ पर export की problems है जहाँ पर exports है वो नहीं हो बहले क्या ऐसे area है जिसके कारण हम export नहीं कर पा रहे हैं तो उन gaps को उन areas को fulfill करना और export को promote करना इसका main objective हमें देखने को मिलाता जो हमारी coastal states है guys वो best performer रही है इस index के अंदर और किस प्रकार से राज्यों को rank किया जाता है तो चार की parameters के अधार पर राज्यों को rank दिया जाता है जिसकी policy उस राज्य के अंदर export को लेकर क्या policy है कैसा आपने business ecosystem जो है वो तयार करके रखा है कैसा export का ecosystem है किस प्रकार से export आपकी statement जो है तो यह सब चीज़े जो है वो देखकर एक state को rank दी जाती है index के अंदर 11 sub pillars भी मौझूद है जैसे कि export promotion policy कि आपकी state ने export को promote करने के लिए कोई policy लाई है कि नी लाई है किस प्रकार के institutional framework आपने तयार किये है export को बढ़ावा देने के लिए कैसा business environment है infrastructure है ट्रांसपोर्ट connectivity कैसी है अगर किसी export वाला जो sector है उसको loan मिलने की सोविदा available है कि नहीं loan मिल पा रहा है कि नहीं export को लेकर क्या infrastructure आपने जैसे port वगएरा होते है तो वहाबर आपने क्या तयारी जो है करके रखी है trade support जो है वो किस प्रकार का है research and development infrastructure पर हो रहा है कि नहीं हो रहा है export diversification कि किस प्रकार से export को आप diverse कर रहे हो कि एक ही चीज़ पर export हो रहा है multiple चीज़ों पर हो रहा है यह भी देखा जाता है और किस प्रकार से growth हो रही है साल दर साल तो इसको डेवो चेक किया जाता है और फिर तयार की जाती है यह रेपोर्ट और गुजराच जो है इसनले टॉप किया है और लगाता दूसरी बार फिर सेकेंड पे महराश्य थर्ट पे हम लोग को करनाटक देखने को मिल रही है बाइब को जाता है